Hello, I am Navneet Agarwal from Just Tutors और आज हम प्रोपोर्शंस के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो के दौरान हम पढ़ेंगे प्रोपोर्शंस क्या होती हैं और इनके द्वारा हम कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और ये कुछ वार्म अप क्वेश्चंस हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं। इन क्वेश्चंस को करने के लिए आप वीडियो को पॉज करें और फिर स्टार्ट कर कर आंसर्स चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में आपको फ्रैक्शंस को सिंप्लीफाई करना है। एज फर्स्ट फ्रैक्शन जो है वो ऑलरेडी सिंप्लीफाइड है तो हम उसे 12 ओवर 13 ही रख देंगे। सेकंड फ्रैक्शन 20 ओवर 40 हम जब सिंप्लीफाई करेंगे तो वो हो जाएगा वन हाफ और 45 ओवर 85 को जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो वो हो जाएगा 9 ओवर 17। और क्वेश्चन नंबर टू में आपको फैक्टर्स निकालने हैं तो आंसर्स कुछ इस प्रकार होंगे और क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं तो आंसर्स कुछ इस प्रकार होंगे। अगर आपके आंसर्स यही हैं तो ये आपके लिए गर्व की बात है और आप अपनी पीठ को थपथपा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और Proportion के बारे में जानते हैं। Proportion वो पार्ट या शेयर होता है एक नंबर से जो कि एक रिलेशन में हो, यानी उसका रिलेशन हम कंपेयर कर सकते हैं। जब भी हम Proportion को लिखते हैं तो अगर दो इक्वल फ्रैक्शन हो तो हम उसे A over B equals to C over D लिख सकते हैं, या तो फिर कभी हम कोलन के तौर पे भी लिख सकते हैं, यानी A is to B equals to C is to D। और जब भी हम दो रेशियोज को इक्वल माने तो उसका जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है रेशियोज का वो हमेशा इक्वल होगा। यानी जब हम A को D से मल्टीप्लाई करेंगे और B को C से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर इक्वल होगा। आगे हम इस प्रॉपर्टी के बारे में और जानते हैं। जब भी हम दो क्रॉस प्रोडक्ट Proportion का निकालते हैं तो दो प्रोडक्ट दो टर्म्स को हम एक्सट्रीम्स और मीन्स कहते हैं। एक्सट्रीम्स यानी कि आउटर टर्म्स ऑफ Proportion को हम एक्सट्रीम्स कहते हैं, यानी कि इधर जैसे ए और डी है और मीन्स यानी मिडल टर्म्स ऑफ Proportion जो कि इधर बी और सी है। आगे अब एग्जाम्पल देखकर हम चेक करते हैं कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं इसको। जब हम किसी भी रेशियो या किसी भी फ्रैक्शन को Proportion में मानते हैं तो हम पहले एक्सट्रीम वैल्यूज यानी जो इधर टू है और नाइन है तो हम टू और नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे और हमें आंसर मिल जाएगा एटीन। और फिर हम जो मीन टर्म्स हैं यानी कि थ्री और सिक्स उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और हमें मिल जाएगा एटीन। क्योंकि दोनों ही प्रोडक्ट सेम है तो इसका मतलब ये है कि इसका मतलब ये है कि दोनों Proportion में हैं। आगे हम जानते हैं और एग्जाम्पल्स से कि कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। अब इस एग्जाम्पल में एक्सट्रीम को हम पहले मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 4 को हम 18 से मल्टीप्लाई करेंगे और हमें मिल जाएगा 72। और फिर हम 3 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी दोनों मीन्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा 60। क्योंकि इधर 72 और 60 इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये दोनों Proportion में नहीं है। आगे अब ये कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं। इन क्वेश्चन को करने के लिए आप वीडियो को पॉज करें और फिर स्टार्ट कर कर आंसर्स चेक कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपके यही आंसर्स रहे हों। अगर आपके यही आंसर्स रहे हैं तो यह आपके लिए गर्व की बात है और आप अपनी पीठ को थपथपा सकते हैं। Thank you for watching the video and for more log in to Just Tutors dot com.